नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology की और एक हेल्थ कंसर्न वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करेंगे Good cholesterol और bad cholesterol के बारे में। सो Good cholesterol और bad cholesterol क्या है और क्यों हम एक टाइप ऑफ cholesterol को Good cholesterol और कुछ टाइप ऑफ cholesterol को bad cholesterol बोलते हैं, उसके बारे में ये जानकारी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब आप lipid profile टेस्ट करेंगे तब ये दोनों कोलेस्ट्रॉल की ही जांच होता है और उसके बाद आपको देखना होता है कि Good cholesterol का अमाउंट ज़्यादा होना चाहिए, bad cholesterol का अमाउंट कम होना चाहिए। इसका मतलब यह है कि आप हार्ट अटैक रिलेटेड कोई रिस्क में अभी नहीं हो। और अगर आपकी bad cholesterol लेवल ज़्यादा हो जाए, Good cholesterol लेवल घट जाए, तो आपकी लाइफ में जो है हार्ट अटैक की प्रॉब्लम बढ़ सकता है, फ्यूचर में स्ट्रोक की प्रॉब्लम आ सकता है। तो चलिए बात करते हैं डिफरेंस क्या है। देखिए, ये जो कोलेस्ट्रॉल एक सिंपल से साइंटिफिक टर्म, कोलेस्ट्रॉल एक पर्टिकुलर केमिकल कंपाउंड होता है। अब जब हम बात करते हैं Good cholesterol और bad cholesterol की, तब हम बात कोलेस्ट्रॉल के बारे में सिंपली नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं एक लिपोप्रोटीन के बारे में। लिपोप्रोटीन, ये जो टर्म है ना, लिपो मीन्स लिपिड कंपोनेंट और प्रोटीन मतलब protein. So lipid and protein, lipid मतलब फैट और प्रोटीन तो आप जानते हैं प्रोटीन क्या चीज़ है। तो लिपिड और फैट और प्रोटीन ये दो मिलाकर लिपोप्रोटीन बनता है। अब दोनों प्रकार का लिपोप्रोटीन को लेकर हम डील करते हैं। एक तो होता है low-density lipoprotein, उसको कहा जाता है LDL, low density lipoprotein, और एक होता है HDL, high density lipoprotein. अब बहुत सिंपल सी बात है कि high density lipoprotein, high density lipoprotein अच्छी कोलेस्ट्रॉल है, Good cholesterol है, और low-density lipoprotein बुरी कोलेस्ट्रॉल है, bad cholesterol है। क्यों अच्छा बुरा है, लेट्स टॉक अबाउट that. अब देखिए, ये low-density lipoprotein क्या करता है। low-density lipoprotein जो है, जो फैट कंपोनेंट्स होता है, जो फैट मैंने कहा, वो लीवर से वो सारे चीज़ फैट उसको लेकर बॉडी के अलग अलग टिश्यू में डिस्ट्रीब्यूट करता है, क्योंकि ये ब्लड वेसल के थ्रू ये फैट को ट्रांसपोर्ट करता है। तो जब ये ट्रांसपोर्ट होगा ब्लड वेसल के थ्रू, तब फैट अगर ज़्यादा हो और उसके साथ low-density lipoprotein भी ज़्यादा हो, तो वो जो ब्लड वेसल है उसके अंदर, दीवार के अंदर डिपॉजिट बना सकता है। तो वो ब्लड स्ट्रीम के थ्रू, मतलब इसका मतलब हमारे ब्लड के अंदर में वो जो कोलेस्टेरॉल है, low-density lipoprotein, वो फैट ड्रॉपलेट्स को लेके कैरी करता है। अब जब वो फैट ड्रॉपलेट्स को लेके कैरी करता है थ्रू ब्लड स्ट्रीम, ब्लड के थ्रू वो जा रहा है, हमारे ब्लड के थ्रू वो जा रहा है, तब हो सकता है कि low-density lipoprotein की अमाउंट अगर बॉडी में ज़्यादा हो गया तो ये low-density lipoprotein क्या करता है, जो ब्लड, ब्लड जिस चीज़ से अंदर फ्लो होता है उसको आर्टरी बोलते हैं। ओके, सो जो आर्टरी होते हैं, जो ब्लड वेसल्स भी बोलते हैं, वो आर्टरी वेन दोनों तरीके का होता है। यहाँ पर जो आर्टरी, जो वहाँ पर उस आर्टरी के जो दीवार होते हैं उसके अंदर दीवार में डिपॉजिट तैयार करता है। जैसे पाइपलाइन में पानी जाने के, अगर सालों भर पानी जा रहा है तो जैसे ऐसे थिक डिपॉजिट बन जाता है ना, वैसे ही ये कोलेस्ट्रॉल का भी एक डिपॉजिट बनता है। low-density lipoprotein विथ जो फैट, उसका एक डिपॉजिट बन जाता है।
जब ये डिपॉजिट बन जाता है, जिसको हम प्लाक बोलते हैं, ठीक है, ये डिपॉजिट जब फॉर्म हो जाता है तब क्या हो जाता है, जो, जो डायमीटर है, जितना विड्थ होता है ब्लड वेसल का, मानो कि इतना था, अब वो घटते घटते बहुत थिन हो जाएगा। तो ब्लड का जो फ्लो है बहुत ज़्यादा प्रेशर हो जाएगा। अगर पाइप की डायमीटर, पाइप चौड़ा हो इतना तो प्रेशर कम होगा, जितना आप उसको स्क्वीज करोगे, प्रेस करोगे, तो ब्लड जो प्रेशर है पाइप के अंदर वो प्रेशर बढ़ जाएगा। सिमिलर यहाँ पे भी वही होता है, क्योंकि अंदर की जो दीवार की जो थिकनेस वो ज़्यादा हो रहा है, उसके कारण क्या हो रहा है, जो ब्लड फ्लो है वहाँ पे बहुत रिस्ट्रिक्टेड हो रहा है, उसके कारण ब्लड प्रेशर बहुत बढ़ जाता है। और जब भी ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, नसें फटने की एक प्रॉब्लम होता है। नसें अगर फट जाए तो ब्लड क्लॉट हो जाएगा ब्रेन, ब्रेन की नसें अगर फट जाए तो ब्लड क्लॉट हो जाएगा ब्रेन में, जो सेरिब्रल स्ट्रोक कहते हैं हम उसको। और ये ब्लड फ्लो अगर हार्ट के खुद की मसल तक होता है और उसके बीच ये होता है तो हम उसको बोलते हैं heart attack, coronary heart attack, ठीक है। तो ये दो चीज़ हो सकता है। low-density lipoprotein अगर शरीर के अंदर ज़्यादा हो जाएगा, ब्लड के अंदर ज़्यादा हो गया तो। अब उसके बाद आता है कि high density lipoprotein, इसका क्या काम है, क्यों इसको हम अच्छी कोलेस्ट्रॉल बोलते हैं, देखिए जानते हैं। high density lipoprotein का काम होता है कि ब्लड के अंदर जितना भी ऐसे चीज़ें हैं, शरीर के अंदर जितना भी ऐसा, मतलब ये सारे सारे के सारे चीज़ें जो शरीर के अंदर हैं, उस सारे के सारे ये फैट ड्रॉपलेट्स को लेकर वो लीवर तक पहुंचा दे। तो high density lipoprotein का काम ही है कि वो सारे के सारे ऐसे फैट ड्रॉपलेट्स को लेकर लीवर तक पहुंचा दे, और लीवर एक डिटॉक्सिफाइंग, हम कह सकते हो कि एक रिहैब सेंटर है हमारी बॉडी के, डिटॉक्सिफिकेशन होता है लीवर में। तो ये सारे के सारे ये जो बुराई चीज़ है, फैट है, जो जाके डिपॉजिट बन सकता है, सबको लीवर तक ले जाता है। लीवर क्या करता है, इसको बाहर निकाल देता है, एक्सक्रीशन करता है इसका। तो high density lipoprotein का काम ही ये बनता है कि वो ये फैट और फैट ड्रॉपलेट्स जो भी है इसको लीवर तक ले जाता है और लीवर से इसको क्लीन कर देता है, बॉडी से बाहर निकाल देता है। तो इसी के कारण high density lipoprotein अगर शरीर के अंदर ज़्यादा मात्रा में पाए गए तो high density lipoprotein क्या करेगा, low-density lipoprotein के काम को प्रिवेंट करेगा, रोक देगा, और खुद क्या करेगा, जो भी चीज़ ऐसे लिपिड और फैट है उसको लीवर तक ले जाएगा और बाहर निकाल देगा, ठीक है। तो इसी के कारण high density lipoprotein को कहा जाता है अच्छी cholesterol, good cholesterol, low density lipoprotein को कहा जाता है bad cholesterol. तो अभी हम बात कर रहे थे कि एक प्रकार की ड्रग की, मेडिकेशन की, जिसको स्टैटिन मेडिकेशन बोलते हैं, स्टैटिन ड्रग बोलते हैं। ये स्टैटिन ड्रग लिया जाता है ताकि ये जो low-density lipoprotein और bad cholesterol है वो शरीर से कम हो जाए। तो स्टैटिन ड्रग क्या करता है, बॉडी के अंदर होते हुए जो low-density lipoprotein और bad cholesterol है उसका मात्रा को घटा देता है। मगर स्टैटिन ड्रग का कोई रोल नहीं होता है high density lipoprotein के काम पे। high density lipoprotein वैसा ही रहता है, स्टैटिन ड्रग अब लो या ना लो, मगर low-density lipoprotein का जो अमाउंट है, जो वैल्यू है, उसको वो घटा देता है। तो अच्छी बात है। तो हर वक्त हमको याद रखना चाहिए, चेक करना चाहिए lipid profile, जहां पर low density lipoprotein, high density lipoprotein, total cholesterol ब्लड के अंदर, ये सारे चीज़ को चेक किया जाता है। आपको देखना है कि high density lipoprotein और HDL ज़्यादा होना चाहिए, low-density lipoprotein जितना कम हो सके अंडर रेगुलेशन होना चाहिए। अगर ना हो तो एक अलार्मिंग सिग्नल बन, बन सकता है। अगर किसी के शरीर के अंदर low-density lipoprotein ज़्यादा है मगर high density lipoprotein भी ज़्यादा है, तो high density lipoprotein ऐसे जो स्ट्रोक या फिर कोरोनरी हार्ट डिजीज़ की जो प्रॉब्लम्स है उसको प्रिवेंट करने में मदद करता है। मगर अगर low-density lipoprotein के अमाउंट ज़्यादा हो गया ब्लड में तो जाके बहुत प्रॉब्लम हो सकता है फ्यूचर में। तो यही बात होता है कि अच्छी कोलेस्ट्रॉल और बुरी cholesterol, that is high density lipoprotein and low density lipoprotein की फ़र्क और difference. So I believe you like this video. Video अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को सब्सक्राइब शेयर करें दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करें जैसे कि ऐसे मेडिकल वीडियोस आपको मिलता रहे, और बताएं कि कौन से मेडिकल वीडियोस आपको फ्यूचर में देखना है। Thank you, bye.